हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। आज हमारे साथ मेरे एक बहुत ही करीबी मित्र जुड़ चुके हैं जो भारतीय रेलवे में कार्यरत हैं। तो आज इनसे हम जानेंगे कि इन्होंने किस तरह से तैयारी की थी, इनकी तैयारी का फुल स्ट्रेटजी क्या था, कितने घंटे पढ़ाई करते थे और किस किस बुक से पढ़ाई करते थे, क्योंकि इन्होंने रेलवे में जॉब करते हुए बिहार एसआई की मेंस एग्ज़ाम क्लियर की थी और इनका फिजिकल भी हो गया था, लेकिन मेरिट नहीं बन पाया। तो सबसे पहले स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पे।
जी बहुत बहुत ही आपको भी स्वागत है।
तो सबसे पहले आप बताइए कि आपको रेलवे में जॉब करने की प्रेरणा कहाँ से मिली?
जनरली आप देखिए तो आज के डेट में बिहार से मैं बिहार पटना से बिलोंग करता हूँ। और बिहार में सरकारी नौकरी का ज़्यादा रुझान वहाँ पे रहता है, दिखने को मिलेगा आपको। और उस हिसाब से अब सभी तैयारी कर रहे हैं जनरली उसी तरह से मैं भी तैयारी किया और आ, मुझे ज़्यादा कोशिश तो नहीं किया, पर जिस तरह से लोग एग्ज़ाम देते हैं फिलअप आया है गलत हो गया कुछ कुछ बोल दिया।
चलो चलो बोलो, कट हो जाएगा।
आ, उसी तरह से मैं भी जनरली तैयारी किया और मेरा रिजल्ट हो गया।
बोलते रहो, कट हो जाएगा। अच्छा, तो आपने रेलवे की तैयारी किस तरह से शुरू की, ज़रा इसके बारे में बताइए।
मैं रेलवे का स्टार्टिंग में तो आप इंटर पास करके लोग तो अब ऐसा ही होता है, ग्रेजुएशन करके आप कंपटीशन ही लोग करते हैं। जनरली जो है बिहार का कंपटीशन ही करते हैं। उसी तरह से मैं भी सेट ज्वाइन किया और क्विज़ कॉन्टेस्ट ही ज्वाइन किया। आ, मैंने कुछ दिन एक वन ईयर ही मैंने सेट बनाया और तब तक ये दो हज़ार टू थाउज़ेंड एटीन में वैकेंसी आ गई थी इंडियन रेलवे की, जो लोको पायलट की। तो मैंने उसको फॉर्म फिलअप किया और फिलअप करने के बाद थोड़ा और मेहनत करने लगा था, दो तीन घंटा और पढ़ना बढ़ा दिया था। उस तरह से पढ़ा और मेरा रिजल्ट हो गया।
अच्छा, जो सेट प्रैक्टिस है वो किसी भी एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है। तो आप किस तरह से सेट प्रैक्टिस करते थे, ऑनलाइन या ऑफलाइन, या अभी जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उन्हें किस तरह की सेट प्रैक्टिस प्रीफर करना चाहिए?
अभी तो एग्ज़ाम का यदि डेट दो तीन महीना बचा है तो अब हम पहले से ही ऑफलाइन सेट बनाते थे, लेकिन ऑनलाइन से एग्ज़ाम होने लगा तो उसके लिए एग्ज़ाम के एक महीना या बीस दिन पहले मैंने स्टार्ट कर दिया ऑनलाइन सेट बनाना, जिससे कि मतलब एग्ज़ाम हॉल में कुछ प्रॉब्लम ना हो और प्रैक्टिस कर ले घर पे ही। और उसे एग्ज़ाम हॉल में जाके प्रॉब्लम होगी तो आपके ही नुकसान, आपको ही नुकसान होगा।
अच्छा, अभी का जो कंपटीशन है वो काफ़ी बढ़ गया है और बहुत ज़्यादा भीड़ देखने को मिलता है। तो इस भीड़ में बच्चे किस तरह तैयारी करें कि सफल हो पाएँ, इसके बारे में थोड़ा सा हमारे व्यूअर को बताइए आप।
देखिए, आज के डेट में जिस प्रकार की क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आपको हार्ड वर्किंग की ज़रूरत नहीं है, आपको स्मार्ट वर्किंग की ज़रूरत है। आपको आज के डेट में हार्ड कर, वर्किंग करने वाले बहुत सारे स्टूडेंट हैं। तो आपको जो भी क्वेश्चन, जिस तरह से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आप प्रीवियस यूट्यूबर पर देख के, चैनल को देख कर आप किस तरह से प्रीवियस में क्वेश्चन पूछ रहे हैं, उस हिसाब के क्वेश्चन को पढ़े और उस हिसाब के किताब पढ़े, उस हिसाब से मेहनत करें।
तो देखिए, इन्होंने एक बहुत ही अच्छी बात बोली कि इस भीड़ में अगर आपको सफल होना है तो हार्ड वर्क नहीं बल्कि स्मार्ट वर्क की ज़रूरत है, क्योंकि हार्ड वर्करों की कमी नहीं है आज के इस युग में। तो आप बताइए कि आप किस किस बुक से तैयारी करते थे और जो बच्चे इस बार एग्ज़ाम देने वाले हैं वो किस बुक से तैयारी करें, क्योंकि आप सफल हैं और आपकी बातों के हमारे व्यूअर काफ़ी गौर से सुन रहे हैं।
देखिए, जिस तरह से मैंने उस टाइम मेहनत किया था, किताब पढ़ी थी, उस तरह से तो कोई किताब प्लेटफॉर्म को छुड़ा कर नहीं आई थी। जिस हिसाब से क्वेश्चन पूछे जा रहे थे, पैटर्न चेंज हुआ था साइंस और मैथ के लिए। और साइंस में हालाँकि न्यूमेरिकल ज़्यादा पूछ रहे हैं आज के डेट में, तो आप टेक्निकल क्वेश्चन ज़्यादा पूछते हैं। जीके का थोड़ा भी कम हो गया, क्वेश्चन बहुत कम पूछता है, कम या मतलब पूछता है लेकिन पहले जैसा नहीं पूछता है। अब जीके मैथ ज़्यादा पूछ रहा है, वो भी टेक्निकल क्वेश्चन पूछ रहा है, न्यूमेरिकल पूछ रहा है। तो आपको जीएस पे और मैथ पे ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। और हालाँकि उस टाइम प्लेटफॉर्म का किताब आया था, बहुत अच्छा था, उसमें उसी पैटर्न का क्वेश्चन दिया हुआ था और उसी तरह से मैंने उसका प्रैक्टिस किया और हालाँकि क्वेश्चन किताब एग्ज़ाम में भी क्वेश्चन उसी तरह का आया था।
अच्छा, तो आप अंत में हमारे दर्शकों को क्या बोलना चाहेंगे, वो इस बचे हुए समय में किस तरह तैयारी करें?
देखिए, आपके पास अब तो बचा समय नहीं है, एग्ज़ाम डेट भी दे दिया है group d के लिए सत्रह से अगस्त के लिए। तो आपको जो भी समय बचा है आपको फुल कंसंट्रेशन बुक पे करना है। आप सोशल मीडिया पे जाना बंद कर दें। आप जितना भी अभी मेहनत कीजिएगा वही आपको जो पाँच नंबर छः नंबर बढ़ते हैं उसी तरह से आपका मेरिट में काम देगा, उसी तरफ से आपका रिजल्ट क्लियर होगा। तो आप जो भी समय बचा है पूरी तरह से किताब पे ही कंसंट्रेशन करें, पढ़ाई पे ध्यान दे, इधर उधर जाना बंद कर दे, सोशल मीडिया लन फंद ये सब करना बंद कर दे। अब टाइम आपके पास नहीं है, बस इतना ही कहेंगे।
अच्छा, किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी में पढ़ाई का जो टाइमिंग होता है वो कितना मायने रखता है, और आज के प्रतियोगी युग में किसी स्टूडेंट को सफल होने के लिए कम से कम कितने घंटे पढ़ने चाहिए?
देखिए, आपको जिस तरह से आप स्टूडेंट का भीड़ हो गया है, जिस तरह से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और जितना कटअप जा रहा है, उस हिसाब से हम हमें लगता है कि आपको प्रतिदिन आठ घंटा तो ज़रूर देना होगा, आठ से नौ घंटा देना होगा, तभी जाके आपका रिजल्ट होगा।
अच्छा, आप आप जब तैयारी किए थे, जब एग्ज़ाम दिए, तो उस समय एग्ज़ाम में आपका रॉ मार्क्स कितना था, नॉर्मलाइज होकर कितना हो गया तथा कट ऑफ कितना गया था?
देखिए जिस उस टाइम मेरा रॉ मार्क्स सिक्सटी था और नॉर्मलाइज होकर सिक्सटी थ्री गया था और यहाँ का कटऑफ फिफ्टी एट शायद गया था, मुझे याद नहीं है, कंफर्म नहीं उतना, फिफ्टी एट गया होगा।
अच्छा, इस बार जो group d के एग्ज़ाम होने वाले हैं, इसमें कितने कट ऑफ जाने की संभावना है?
इस बार जिस तरह से आप स्टूडेंट को देख रहे हैं, टैलेंट को देख रहे हैं, आज के डेट में बहुत सारे जो भी नए लड़के हैं वो बहुत हाइब्रिड टाइप के हैं। आपको क्वेश्चन बहुत टच करते हैं और क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। आज के डेट में आईएससी लेवल का पूछ रहा है क्वेश्चन group d के लिए, नॉमेरिकल सब, और नए लड़के हैं उनके लिए रिवीजन है, वो करेंट है, स्टूडेंट है वो तो कटअप तो थोड़ा ज़्यादा ही जाएगा। मिनिमम बेंगलोर का पिछली बार तो कम गया था, फिर भी इस बार तो सेवेंटी के अप्रोक्स सेवेंटी लगभग उतना ही जाएगा मेरे हिसाब
अच्छा, तो बहुत बहुत धन्यवाद कि आप हमारे साथ जुड़े और अपना जो एक्सपीरियंस है वो हमारे दर्शकों के साथ शेयर किए। तो देखिए आज इनका रेस्ट था, तो सोचे कि एक वीडियो बना लिया जाए ताकि आप लोग का भी एग्ज़ाम करीब है तो इनके अनुभव से कुछ आपको फ़ायदा हो सके। तो देखिए इनका रूम है, अभी हम लोग छत पर वीडियो बना रहे हैं और ये है बेंगलोर का नज़ारा। तो आप लोग देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत सिटी है और वैसे भी बंगलोर को सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं। तो देखिए कितना अच्छा सिटी है, यहाँ पूरा पीछे के देख सकते हैं। और यहाँ पे कुछ बच्चे हैं, देखिए जो खेल रहे हैं बगल में। और ये हुआ इधर का नज़ारा है, आप लोग देख सकते हैं। तो ठीक है, इसी तरह आप लोग हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
से। जय हिंद।